सो गाइज़, आज की वीडियो में हम शेयर करेंगे इस designer kurti की कटिंग स्टिचिंग। ये कुर्ती मैंने वेलवेट फैब्रिक से बनाई है एंड इसके ऊपर मैंने गोटा पट्टी से इस तरह का पैटर्न बनाया है। सो वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। सो गाइज़, ये designer kurti बनाने के लिए हमने तीन मीटर वेलवेट फैब्रिक लिया है। ये मेरा नेवी ब्लू वेलवेट फैब्रिक है। आप किसी भी तरह का प्लेन फैब्रिक ले सकते हैं। एंड साथ में हमने इसकी डिज़ाइनिंग करने के लिए ये गोटा पट्टी ली है। सो ये हमारी बारीक वाली गोटा पट्टी है, तो ये हमारी लगभग पचास मीटर की गोटा पट्टी यूज़ हो जाएगी। एंड साथ में मेरे पास ये कुछ एक्स्ट्रा लेस है जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि आप इस तरह की लेस का भी यूज़ कर सकते हैं। सो ये मेरे पास सीक्वेंस लेस है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी कटिंग। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को किनारे वाली साइड से डबल फोल्ड किया है एंड इसके बाद अब हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे। सो इस तरह से हमने फोल्ड कर लिया है। देखिए ये ओपन वाली साइड है और ये वाली साइड हमारी फोल्डेड साइड है। अब ओपन वाली साइड से जो हमारा अनइक्वल फैब्रिक है इसको हम सीधा कर देंगे, यानी इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक किनारे वाली साइड से कट कर देंगे। तो यहाँ पर हम किनारे भी कट कर देंगे इस तरह से। अब इस वाले कॉर्नर से हम अपनी कुर्ती के लिए कमर की मार्किंग करेंगे। सो यहाँ पर हमने कमर का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें एक इंच ऐड करना है। सो यहाँ से जितनी भी हमारी कमर की फिटिंग है उसमें एक इंच प्लस करके मार्क कर लेना है और ओपन वाली साइड से जो भी लेंथ आती है उस लेंथ को फॉलो करते हुए हमने इंची टेप को पीछे की तरफ घुमाते हुए नीचे मार्क करते जाना है इस तरह से। सो यहाँ पर मैंने नाइन इंच की विड्थ पर मार्क किया है। आठ इंच पर हमारी कुर्ती की कमर की जो फिटिंग है वो आएगी और एक इंच हमारा सीमिंग अलाउंस है। इसके बाद देखिए इस मार्क पे हमने अपने टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखनी है। सो, आपका जितना भी है आप उसके हिसाब से रख सकते हैं। मैं फिफ्टीन इंच का टॉप पार्ट रेडी रखूँगी एंड उसके बाद मैं अपनी कुर्ती की बैक वाली लेंथ लूँगी। सो यहाँ पर हमने कुर्ती का जो बैक वाला पोर्शन है वो आ, लो में रखना है। सो एक इंच प्लस कर लिया है सीमिंग अलाउंस के लिए। अब जो भी लेंथ आती है इस तरह से मार्क करेंगे आगे की तरफ। आप इस मार्क को इंची टेप ऊपर रखकर और नीचे जो भी लेंथ आती है उसको आगे की तरफ बढ़ाते हुए मार्क कर सकते हैं इस तरह से। सो हमने यहाँ पर अपने घेरे की नीचे से गोलाई मार्क करते जाना है इस तरह से। इसके बाद अब हमने कटिंग कर लेनी है। तो ये हमारा घेरा कट हो जाएगा इस तरह से। सो यहाँ पर हमारे दोनों घेरों की लेंथ बराबर है। अब देखिए इसमें से एक पार्ट हम निकाल लेंगे जो हमारा बैक पार्ट बनेगा।
और ये वाला पार्ट को हम दोबारा से डबल फोल्ड कर लेंगे। अब हमने फ्रंट वाले हाई की मार्किंग करनी है, सो यहाँ पर मैं लगभग 10 इंच पर ऊपर की तरफ मार्क करूँगी और फ्रंट वाला पार्ट यानी लो वाला पार्ट जो रहेगा वो 10 इंच कम रहेगा फ्रंट बैक वाले से। सो इस तरह से हमने इसमें आगे की तरफ मार्किंग करनी है और यहाँ लाकर इस कॉर्नर पर मिला देना है। सो गाइज कुछ इस तरह से देखिए मैंने मार्किंग कर ली है। सो यहाँ पर हल्की सी गोलाई देते हुए मार्क करना है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। सो फ्रेंड्स वीडियो में एंड तक बने रहें और मैं आपको दिखाती हूँ स्टेप बाय स्टेप क्या करना है। तो देखिए ये हमारा जो घेरा है फ्रंट वाला ये कट हो चुका है। इसके बाद देखिए और ये वाला हमारा बैक वाला पार्ट है इस तरह से। सो दोनों पार्ट हमारे इस तरह से रहेंगे। इसके बाद बचे हुए फैब्रिक से हम अपना टॉप पार्ट कट करेंगे। सो ये किनारे वाली साइड को मैंने डबल फोल्ड किया है। अब हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। सो अपने चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें डेढ़ से दो इंच प्लस कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर लगभग ट्वेल्व इंच पर इसको फोर फोल्ड कर लिया है। अब इसकी लेंथ लेंगे, जितना भी हमें टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखनी है उससे एक इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे। सो मैंने यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, सिक्स फिफ्टीन इंच पर ये रेडी रहेगा। अब यहाँ से हम अपने शोल्डर का हाफ लेंगे। सो मैं यहाँ पर बोट नेक बना रही हूँ तो मैंने साढ़े सात इंच पर मार्क किया है। अब नीचे की तरफ से हम सेवन इंच की लेंथ पर आर्म होल मार्क करेंगे और इस मार्क को आगे तक सीधा कर देंगे। अब यहीं से हम अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट करेंगे और मार्क करेंगे। सो मैं यहाँ पर लगभग टेन इंच पर मार्क करूँगी और यहाँ से हम अपने कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। सो आठ इंच पर मैंने मार्क किया है। अब दोनों मार्क को इस तरह से लाइन अप कर लेंगे एंड आगे की तरफ से डेढ़ से दो इंच सीमिंग अलाउंस ले लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से एक इंच ऊपर की तरफ मार्क करेंगे और इस मार्क को पीछे की तरफ कर्व शेप में यहाँ से मिला देंगे इस तरह से। अब हम अपने बैक आर्म होल की मार्किंग कर लेंगे और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग कर लेंगे और हाफ इंच यहाँ से हम कंधी डाउन कर लेंगे। सो कंधी हमने यहाँ से हाफ इंच ली है और इस तरह से मार्क कर लिया है। इसके बाद अब हम अपने नेक की मार्किंग करेंगे। सो नेक की विड्थ मैं तीन इंच पर मार्क करूँगी। आप नेक की विड्थ और लेंथ अपने हिसाब से ले सकते हैं। और बैक नेक की जो लेंथ है वो साढ़े तीन इंच है एंड फ्रंट नेक की जो लेंथ रहेगी वो साढ़े चार इंच रहेगी। सो यहाँ पर आगे की तरफ तीन इंच पर मार्क करके दो बॉक्स बना लेंगे और इसमें हम अपने नेक की शेप दे देंगे। सो यहाँ पर मैंने ये दोनों नेक इस तरह से ड्रॉ कर लिए हैं। अब सबसे पहले हम अपने बैक नेक की और बैक आर्म होल की कटिंग कर लेंगे इस तरह से। सो यहाँ पर मैंने कटिंग कर ली है। अब इसमें से एक पार्ट निकाल लेंगे जो हमारा बैक पार्ट बनेगा और एक पार्ट को फिर से दोबारा से हम डबल फोल्ड करके नेक की गहराई ले लेंगे फ्रंट वाले के लिए और आर्म होल की गहरा, गहराई को कट कर देंगे।
इसके बाद बचे हुए फैब्रिक से हम अपनी सिंपल स्लीव कट कर लेंगे। सो यहाँ पर मैंने 23 इंच की लेंथ पर स्लीव कट की है। सो आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। और जो आर्म होल की विड्थ ली है मैंने वो लगभग नाइन इंच ली है और स्लीव ओपनिंग से मैंने पाँच इंच लिया है। चार इंच पर हमारी स्लीव ओपनिंग रेडी हो जाएगी। अब देखिए नेक की जो हमारी गोलाई है उसके अकॉर्डिंग मैंने नेक की पट्टी कट कर ली है। सो ये हमारी राउंड स्ट्रिप है, जो नेक की लेंथ और विड्थ थी उसी के अकॉर्डिंग हमने ये नेक की पट्टी कट की है। अब पट्टी को हमने राइट साइड में रखना है और यहाँ से एक पैर की सिलाई लगाकर छोटे छोटे कट लगा लेंगे और नेक की पट्टी को पीछे की तरफ फोल्ड कर लेंगे। सो ये वाला हमारा फ्रंट वाला नेक है। सो इस पर भी हमने इसी तरह से पट्टी को लगाकर सेट कर लेना है। तो लीजिए बिल्कुल सिंपली हमने अपने नेक की पट्टी को इस तरह से रेडी कर लिया है और जो पट्टी का एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो भी हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ से हमने छोटे छोटे कट भी लगा दिए हैं। इसके बाद अब हमने इसकी कंधी जॉइन करनी है। तो सिंपली हमने दोनों पार्ट की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी और रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। अब कंधी की साइड से जो फैब्रिक है इसको बराबर मिलाएंगे और पट्टी को बाहर की तरफ खोल के रखेंगे और यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर हम अपनी दोनों कंधियों को इस तरह से सिल देंगे। सो जो नेक की जो हमने पट्टी लगाई है उसको भी हमने बाहर की तरफ खोलना है इस तरह से और सिल देना है। सो देखिए इस तरह से हमने सिल दिया है। अब इसको हम सीधी करके इस तरह से ये पट्टी को अंदर की तरफ टर्न कर देंगे एंड इस पट्टी पर हम हैंड स्टिच या फिर मशीन से सेट कर देंगे। इसके बाद हमने देखिए क्या करना है, और जो हमारा टॉप पार्ट की कमर की साइड है उसमें हमने घेरे जॉइंट करने हैं। सो यहाँ पर ध्यान रखना है जो बैक वाला पार्ट है वो हमने टॉप पार्ट जो बैक वाला है वहीं सर सेट करना है इस तरह से। तो ये वाला हमारा बैक वाला पार्ट है जो लो रहेगा और जो हाई वाला पार्ट है वो हम फ्रंट वाले साइड में रखेंगे। तो ये मेरा फ्रंट नेक है। सो यहाँ पर मैं अपना हाई वाला घेरा सेट करूँगी। सो दोनों के सेंटर को बराबर मिलाकर रखेंगे और कमर की साइड से यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर दोनों घेरे सेट कर देंगे। तो लीजिए नेक की पट्टी अंदर की तरफ फोल्ड करके हमने एक पैर की सिलाई लगा दी है। इससे ये हमारे नेक अच्छे से सेट हो गया है। इसके बाद यहाँ से हमने देखिए हाफ इंच का दबाव लिया है। अब हमने गोटा पट्टी सेट करनी है। सो गोटा पट्टी का जो डिज़ाइन है मैं फ्रंट में बनाऊंगी, आप चाहे तो दोनों साइड में बना सकते हैं, फ्रंट और बैक में। सो यहाँ पर मैंने अपना गोटा पट्टी सिंपली लेना है और इसको हमने यहाँ से लगाना स्टार्ट करना है। सो जो हमारी फिटिंग वाली साइड है यहाँ से रखेंगे। तो यहाँ पर मैं अपना सीमिंग अलाउंस छोड़ते हुए एक इंच अंदर की तरफ गोटा पट्टी लगाना स्टार्ट करूँगी यहाँ से, और इस गोटा पट्टी को मैं इस तरह से टर्न करके यहाँ से लगाऊंगी। सो यहाँ पर मैंने गोटा पट्टी को कहीं भी कट नहीं करना है और मशीन से कहीं निकालना नहीं है। एक ही सिलाई में हमने पूरा ये गोटा यहाँ पर सिल देना है। सो फ्रेंड्स, आगे मैं आपको दिखाऊंगी ये सिलना कैसे है। बस हमने यहाँ से गोटे को इस तरह से टर्न करना है। सो कॉर्नर बनाने में बहुत इजी है क्योंकि गोटा बहुत बारीक है। सो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस यहाँ पर हमने थोड़ा सा पेशेंस रख के धीरे धीरे करना है क्योंकि हमारा जो घेरा है वो उरेब का है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला मार्क हमारा फिटिंग का रहेगा और ये हमारा बस्ट का मार्क है। सो यहाँ पर मैं फिटिंग का मार्क लगाकर आपको दिखा देती हूँ। अब यहाँ से हमने अपना गोटा रखकर स्टार्ट करना है। सो मैं गोटा कमर की साइड से यहाँ से रखूँगी और यहीं से सिलना स्टार्ट करूँगी। सो गाइज़, बहुत आसान तरीके से मैंने वीडियो में बताया है कि गोटे को हमने यहाँ पर किस तरह से सिलना है। तो देखिए मैंने कमर की साइड में इसको रख लिया है। अब यहाँ से ऊपर की तरफ मैं सिक्स इंच की लेंथ पर गोटा रखूँगी यहाँ तक। सो इसको यहाँ तक मैं सीधा सिल कर लाऊंगी। इसके बाद अब हम यहाँ से गोटे को घुमा लेंगे। सो एक बल आएगा यहाँ पर और उस बल को एज it is सिल देंगे इस तरह से। तो दो पैर की सिलाई लगाकर फिर से हमने घुमाना है और गोटे को फिर से टर्न करना है इस तरह से। अब यहाँ से हमने गोटे को नीचे तक सीधा लेके जाना है इस तरह से। अब इसके बाद देखिए ये हमारा कमर वाला जॉइंट है, यहाँ से भी मैं लगभग सिक्स सिक्स इंच की लेंथ लूँगी। आप इसकी लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सो मैंने आइडिया के तौर पे मैंने सिक्स इंच से स्टार्ट किया है, तो मैं इसको बिल्कुल सिक्स इंच की लेंथ पर सिल दूंगी। तो टोटल ये हमारा ट्वेल्व इंच की लेंथ पर गोटा सिल चुका है। इसके बाद हमने फिर मशीन को घुमाना है और गोटे को टर्न करना है। तो देखिए इस तरह से हमने गोटे को यहाँ पर ऐसे एक बल के साथ टर्न करना है और दो पैर की सिलाई करके फिर हम घुमाएंगे। सो इस तरह से फैब्रिक को हमने घुमाया है। अब यहाँ से फिर से हम गोटे को टर्न करेंगे और एक पैर की दूरी पर हम यहाँ से गोटा सिल देंगे। सो गाइस, बहुत ही आसानी के साथ ये गोटा लग जाएगा, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस आपको क्या करना है, थोड़ा स्लो, यानी जो फैब्रिक है हमारा घेरे वाला वो थोड़ा उरेब में है तो उसको सीधा करके रखना है, कोई बल नहीं आना चाहिए। अब देखिए यहाँ नीचे की तरफ लाते हुए इसकी लेंथ कम ज़्यादा आप कर सकते हैं क्योंकि ये हमने बिल्कुल रैंडमली लगाया है। सो आप इसके बराबर भी कर सकते हैं इस तरह से, और आप इसे छोटा भी कर सकते हैं या फिर आप इसको लंबा भी रख सकते हैं। सो मैं पहले वाले से ये दूसरा वाला थोड़ा लंबा रखूँगी। सो मैंने यहाँ तक इसको बिना ही नापे इसको यहाँ तक सेट करके सीधा रख लिया है। अब इसको हम यहाँ सिल देंगे एंड then इसको फिर से टर्न करेंगे। गोटे में एक बल आएगा तो इसको हम यहाँ से इस तरह से रख के सीधा सिल देंगे। उम्मीद करती हूँ आपको इतना समझ आ गया होगा। तो देखिए ये गोटा मैंने इस तरह से सेट किया है, बिल्कुल रैंडमली मैंने कोई मेजरमेंट नहीं लिया है, बस इसको मैंने थोड़ा कम ज़्यादा करके इस तरह से गोटा लगाया है। तो आप भी बिल्कुल इसी तरह से रखें, कोई मेजरमेंट ना लें, एक लाइन छोटी एक लाइन बड़ी करके गोटा लगाते जाएं और ये डिज़ाइन बनता जाएगा। सो बस हमने बिना नाप तोल के ये गोटा सेट इस तरह से ही करते जाना है। एक लाइन छोटी रखेंगे, एक लाइन बड़ी रखेंगे। और वीडियो में कोई ऐसी बात जो आपको समझ नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको अच्छे से रिप्लाई करूँगी। सो देखिए इस तरह से हमने इतना गोटा लगा लिया है। इसके बाद जो हमारा अंदर का जो सीमिंग अलाउंस है, यानी जो फैब्रिक हमारा घेरा और टॉप पार्ट का है ये वाला, इसको मैंने घेरे की साइड में नीचे की तरफ रखना है इस तरह से। और जो हमारा गोटे के नीचे फैब्रिक आ रहा है उसको हम बिल्कुल सीधा रखेंगे, कोई झोल नहीं आना चाहिए। तो उसको हम हाथों से सेट करते जाएंगे और इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आ, मैंने कोई भी इसमें मेजरमेंट नहीं रखा है, बस इसको ऊपर नीचे करके इस तरह से सेट कर दिया है। तो उम्मीद करूँगी आपको ये इतना समझ आ गया होगा। तो फ्रेंड्स ये डिज़ाइन मैंने सिर्फ फ्रंट पार्ट में बनाया है, यानी कुर्ती का जो हमारा हाई वाला पार्ट है फ्रंट वाला उसमें बनाया है। आप चाहे तो इस डिज़ाइन को बैक साइड में भी बना सकते हैं, तो ये और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। सो इस तरह से ये इतना डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद अब हमने अपनी कुर्ती की फ़िटिंग लगा लेनी है। आप चाहे तो इसको पहले स्लीव लगा लें, उसके बाद फिटिंग लगा लें। तो मैं पहले फिटिंग लगाऊंगी एंड then उसमें मैं स्लीव रेडी करूंगी। सो दोनों साइड से हमने फिटिंग लगा लेनी है एंड इसके बाद अब हम इस तरह से ये जो स्लीव का पैटर्न है बिल्कुल वही है जो हमने कुर्ती पर बनाया है। सो इस तरह से मैंने इसमें भी सेम तरीके से गोटा सेट किया है। अब हमने स्लीव में भी फिटिंग लगा लेनी है एंड दोनों को अपनी कुर्ती के साथ सिल देना है। स्लीव जॉइन करने के बाद हमारी कुर्ती रेडी हो गई है एंड आप इसका ये फाइनल लुक देख सकते हैं। ये कुर्ती मैंने फोर्टी चेस्ट के लिए बनाई है, जिसको मैंने तीन मीटर फैब्रिक में बनाया है। और आप स्मॉल साइज़ में बनाना चाहते हैं तो आपकी ये कुर्ती ढाई मीटर में रेडी हो जाएगी। और अगर आप फोर्टी चेस्ट से ज़्यादा के लिए कुर्ती बनाना चाहते हैं तो आपको लगभग साढ़े तीन मीटर फैब्रिक लेना पड़ेगा। सो गाइज़ यहाँ पर हमने ये जो फैब्रिक स्टिच किया है इसको मैंने ग्यारह नंबर की निडल से यानी ग्यारह नंबर की सुई से वेलवेट फैब्रिक सिला है। सो हमने हमेशा वेलवेट फैब्रिक को ग्यारह नंबर की निडल से ही सीना चाहिए, जिससे हमारी जो फैब्रिक की स्टिच है वो प्रॉपर आती है और कोई भी दिक्कत नहीं आती।
सो गाइज़, जब भी मैं वेलवेट फैब्रिक की कोई ड्रेस डिज़ाइन आपके साथ शेयर करती हूँ तो उसमें मैं हमेशा आपको यही बताती हूँ कि वेलवेट फैब्रिक यानी शैनिल वाला फैब्रिक हमने 11 नंबर की नीडल से सीना होता है। सो, उसके बाद भी ये कमेंट आते हैं कि किस नंबर से, क्योंकि आप वीडियो पूरी नहीं देखते। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इस वीडियो के लिए आपको कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। अगर आपको और ज़्यादा Velvet kurti के डिज़ाइन देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर देखें, जहां पर मैंने इजी कटिंग और स्टिचिंग के साथ नए डिज़ाइन शेयर कर रखे हैं। इसी के साथ आप मुझे इंस्टाग्राम, Facebook page पे भी फॉलो करें, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.